हाँ बच्चों, तो अभी हम पढ़ रहे थे व्हीटस्टोन सेतु, तो आपके सामने रहा व्हीटस्टोन सेतु क्या होता है। पहले मैंने बताया था व्हीटस्टोन सेतु क्या है, ये एक परिपथ है। क्या है ये? उपकरण। इसका उपयोग कहाँ होता है? यानी अज्ञात प्रतिरोध का मान जब भी ज्ञात करना हो तो हम व्हीटस्टोन सेतु को यूज में लेते हैं, या फिर इस पर आधारित उपकरण कौन कौन से हैं? एक तो मीटर सेतु, एक कैरी फोस्टर सेतु और एक हम पोस्ट ऑफिस बॉक्स भी कहते हैं। तो आपके ये पॉइंट भी आप मेंशन कर लो यहाँ पर, ये बातें आपने लिख ली ना, ये जितनी बता रखी है बातें लिख दी ना। एक बात और लिख लो कि मीटर आपके व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर, व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर मीटर सेतु व कैरी फोस्टर सेतु, कैरी फोस्टर सेतु कार्य करते हैं। कौन कौन कार्य करते हैं? लिख दिया क्या? अरे लिख दिया क्या? तो आपको सवाल पूछा जा सकता है। सवाल क्या पूछा जाएगा बताओ? सवाल पूछा जाएगा कि मीटर सेतु क्या है, इसके सिद्धांत पर कार्य करने वाले किन्हीं दो उपकरणों या युक्तियों के नाम लिखिए। बात समझ में आई? अब व्हीटस्टोन सेतु संतुलन में कब होता है? जब व्हीटस्टोन सेतु के गैल्वेनोमीटर में कोई भी धारा प्रवाहित ना हो रही हो, यानी इसमें शून्य विक्षेप की स्थिति आपको देखने को मिले। शून्य विक्षेप की स्थिति, इसका मतलब यहां से यहां के बीच में प्रवाहित होने वाली धारा शून्य है, यहां से यहां तक प्रवाहित होने वाली धारा शून्य है, इसका मतलब इस बिंदु और इस बिंदु के बीच का जो विभवांतर है वो क्या है? शून्य है। यानी विभवांतर शून्य है, इसका मतलब बी बिंदु और डी बिंदु का विभव क्या है? समान है। आप सबको पता होना चाहिए धारा विभव के अंतर की वजह से प्रवाहित होती है, हवा दाब के अंतर की वजह से प्रवाहित होती है, ऊष्मा ताप के अंतर की वजह से प्रवाहित होती है। इसलिए आप ऊष्मा जब पढ़ते हैं तो तापांतर पढ़ते हैं, वहां हीट करंट आपने पढ़ा है, उसमें धारा तो वो तापांतर के समानुपाती होती है। वैसे ही धारा जो होती है विभवांतर के क्या होती है, या विभवांतर धारा के ओम के नियम से क्या होता है, समानुपाती होता है। आप ये सब जानते हैं। अब ये संतुलन की अवस्था P by Q Is equal to R by S. ये कैसे आया हम ज्ञात करते हैं। दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो सीधा ही तरीका और एक अपन क्या कर लेंगे, किरचॉफ का वोल्टेज नियम लगाएंगे यानी लूप नियम लगाएंगे और फिर संतुलन की शर्त जो है वो प्राप्त करेंगे। अब देखो किरचॉफ का वोल्टेज नियम लगाने के लिए, किरचॉफ का वोल्टेज नियम लगाने के लिए इन बातों को मैं एक बार से यहां से डिलीट कर दूं क्या? आप सबने लिख दिया ना, इसको डिलीट कर देते हैं। अब देखो आप सबको मैंने बताया था कि इसमें धारा इधर से इधर जा रही है यानी यहाँ प्लस होगा और यहाँ, इसमें धारा इधर से इधर जा रही है मतलब यहाँ प्लस और यहाँ, इसमें धारा इधर से इधर जा रही है मतलब यहाँ प्लस और यहाँ, इसमें इधर से इधर जा रही है यानी प्लस और इधर से इधर यानी प्लस और। किसी कोई दिक्कत? किसी कोई दिक्कत? अब हम क्या करते हैं बेटा, दो लूप लेते हैं। क्या लेते हैं? दो लूप लेते हैं। एक लूप इस तरीके से चलकर आकर क्या हो रहा होगा, खत्म हो रहा होगा, यानी यहां से शुरू करूंगा, यूं चलते हुए यहां आके क्या करूंगा, खत्म करूंगा। दूसरा यहां से यूं चलते हुए आके यूं क्या करूंगा, खत्म करूंगा। यानी पहला लूप ये है, दूसरा लूप ये है। अब मैं वोल्टता नियम जानता हूं, जानता हूं ना? अरे जानते हो कि नहीं जानते हो आप? अरे बताओ, वोल्टेज लॉ जानते हो कि नहीं जानते हो? किरचॉफ के दो नियम थे कि नहीं थे? पहला नियम क्या था? धारा का नियम या संधि का नियम। दूसरा नियम क्या है? वोल्टता का नियम या फिर लूप का नियम। वेरी गुड, आप जानते हो। तो अब मैं कह रहा हूं कि ये लूप वन में केवीएल से या केवीएल लगाने पर, तो लूप वन में केवीएल लगा रहा हूं बेटा, यहां से शुरू कर रहा हूं, इधर चल रहा हूं, तो मुझे करंट कौन सी मिलने वाली है? I one. प्रतिरोध कौन से मिलने वाला है? क्या लूंगा आगे वाला साइन? तो माइनस I one P. क्या लूंगा? Minus I one P. फिर उसके बाद में यहां जाके इधर मुड़ जाऊंगा, इधर मुड़ जाऊंगा तो करंट कौन सी मिलने वाली है? इस गैल्वेनोमीटर का खुद का प्रतिरोध जी मान लेता हूं, आगे वाला साइन क्या लूंगा? माइनस, तो ये हो जाएगा आई जी जी। कौन आई? जी जी आई, आई जी जी। ये आई स्मॉल जी मतलब गैल्वेनोमीटर करंट और जी मतलब मैंने गैल्वेनोमीटर का क्या मान लिया? प्रतिरोध मान लिया। ओके सर, फिर यहां से चलता चलता यहां आया, उसके बाद इधर चला, इधर चला तो करंट कौन सी मिली? प्रतिरोध कौन सा मिला? तो फिर साइन कौन सा लूंगा? तो ये हो जाएगा प्लस I to are बराबर, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या? आई टू are बराबर I one P plus I G समीकरण नंबर एक। किसी कोई दिक्कत है क्या? किसी कोई दिक्कत है? मैं इसको इस तरीके से भी लिख सकता था यदि चाहूं तो। कैसे? इधर देखो सर, मैं इसको लिख सकता था I one P plus I G G is equal to I two, समीकरण नंबर, किसी कोई दिक्कत? अब मैं कह रहा हूं लूप टू में, किसमें? लूप टू में केवीएल से, किससे? लूप टू में केवीएल से। तो बताओ बुलबुल बेटा, शुरुआत करूंगा यहां से, इधर चलता हुआ आऊंगा, यूं घूम के यहां वापस चला जाऊंगा, ठीक है। इधर इधर से इधर जा रहा हूं, प्रतिरोध कौन मिला, धारा कौन सी मिली, साइन कौन सा लूंगा, तो minus I one minus I G, साथ कौन आ जाएगा, कौन आ जाएगा, कौन आ जाएगा? बात समझ में आ रही क्या? बात समझ में आ रही क्या? अब देखो इसके बाद में, इसके बाद में यदि हम आगे चले तो इधर से इधर चलेंगे, अरे नो, किधर से किधर चलेंगे? इधर से इधर से इधर चलेंगे, धारा कौन सी मिलेगी, साइन कौन सा लेंगे, तो यह लिखेंगे plus I two I G plus I two plus, प्रतिरोध कौन सा, प्रतिरोध कौन सा? अब यहां से किधर जाऊंगा? अरे ऊपर जाऊंगा ना, ऊपर जाऊंगा तो कौन मिलेगा, करंट कौन सी, साइन कौन सा लूंगा, तो यह हो जाएगा प्लस आई जी जी बराबर क्या आ गया। क्या मैं एक काम कर सकता हूं क्या, क्या मैं I one minus I G गुणा में क्यू और इस सबको उधर भेज दूं क्या, तो ये I two plus I G और एस प्लस में आई जी जी बराबर क्या हो जाएगा, समीकरण नंबर कितनी हो गई, समीकरण नंबर क्या हो गई? बात समझ में आई क्या? संतुलन की स्थिति में, चूंकि संतुलन की स्थिति में आई जी क्या होता है, आई जी क्या होता है, मैंने बनाया ना, संतुलन की स्थिति में गैल्वेनोमीटर में बहने वाली धारा क्या होती है, शून्य होती है। क्या होती है? शून्य होती है। तो यहां भी शून्य रख दो और यहां भी क्या कर दो, यहां शून्य रखेंगे समीकरण एक में, तो ये क्या हो जाएगा, I one P बराबर I two I two R. इसको अलग से लिखे क्या, अलग से लिख लेते नहीं, वरना तुम क्या हो जाओगे, फ्यूज हो जाओगे। क्या हो जाओगे? फिर कनपट्टी में पढ़ेंगे तो क्या हो जाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे। क्या हो जाओगे, है ना। तो समीकरण एक वे दो में क्या लिखेंगे, समीकरण एक वे दो में क्या रख रहे हैं, आई जी बराबर आई जी बराबर जीरो रखेंगे, तो यहां से I one P बराबर क्या आ जाएगा, आई टू are. समीकरण नंबर तीन दे दूं क्या, इसको समीकरण नंबर तीन दे दूं क्या, किसी कोई दिक्कत है क्या? अब देखना, इसमें रखो तो यहां जीरो, यहां भी जीरो, यहां भी जीरो, बात समझ रहे हो क्या? तो क्या बनेगा, I one Q बराबर आई टू एस। अरे यस या नो? क्या मैं समीकरण तीन में समीकरण चार का भाग लगा दूं क्या? अरे यस या नो? समीकरण चार का भाग लगा दे तो I one से आई टू और आई टू से आई टू कट गया, पी बाई क्यू क्या आ गया? पी बाई क्यू क्या आ गया? फटाफट से इसको छाप लीजिए। किसी को कोई डाउट है तो तुरंत पूछना। कोई डाउट है क्या? बताओ जल्दी से, किसी को डाउट है? हैं? हो तो जल्दी बताना, है ना, दूर कर दिया जाएगा कोई भी डाउट होगा तो, है ना। छाप लो जल्दी से। हैं? क्या इस वीडियो को यूट्यूब पर डाल दिया जाए? हैं? क्या तुम कमेंट करोगे वहां जाके? इसी के लिए पैदा हुए क्या? नहीं सर, हम कमेंट नहीं करेंगे, हम पढ़ाई से सिर्फ मतलब रखते हैं, बाकी कुछ भी नहीं। डोली बेटा मस्ती नहीं, पढ़ाई जबरदस्ती नहीं, है कि नहीं? पढ़ाई नहीं करते हो तुम, मस्ती खूब करते हो। जल्दी लिख लो, तो मैं ये रिकॉर्डिंग बंद कर देता हूँ।